Hello everyone, I hope you all are doing great. मेरा नाम है Aditi और स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। गाइज, अगर आपको बड़े-बड़े इंग्लिश के सेंटेंसेस बोलने में और बनाने में प्रॉब्लम होती है तो इसका एक सिंपल सा और इजी सा तरीका ये है कि इन बड़े-बड़े सेंटेंसेस को छोटे-छोटे सेंटेंसेस में ब्रेक कर दिया जाए, जिससे होता ये है कि एक इंग्लिश लर्नर या फिर एक वो बंदा जो नया-नया इंग्लिश सीख रहा है, इंग्लिश के साथ उतना कंफर्टेबल नहीं है, वो एक दूसरी भाषा के साथ, इंग्लिश हमारे लिए एक दूसरी भाषा ही तो है, उसके साथ कंफर्टेबल फील करने लगे, इजी फील करने लगे, जिससे उसको अपनी english learning की जर्नी इजी फील होने लगे और साथ ही उसे मज़ा भी आने लगे। और यही रीज़न है कि ये जो छोटे-छोटे अंग्रेज़ी के वाक्य होते हैं ये एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं हमारी english learning की जर्नी में। और इसीलिए मैं आज आपके लिए 51 रोज़ बोले जाने वाले छोटे-छोटे अंग्रेज़ी के वाक्य लेकर आई हूँ, जिससे आपकी एक अच्छी खासी इंग्लिश की प्रैक्टिस हो जाएगी और साथ ही आपको कुछ ऐसे सेंटेंसेस की इंग्लिश भी सीखने को मिलेगी जो कि हो सकता है कि आपको पता ना हो, जैसे कि अंधेरे में तीर मत चलाओ, किसी के पिछलग्गू मत बनो, कबाब में हड्डी मत बनो, अब मान भी जाओ। इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलने वाला है, तो आप इसको लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। चलिए अब और देर नहीं करते, लेट्स स्टार्ट।
सबसे पहला वाला सेंटेंस है, दिल छोटा मत करो। Don't lose heart. Don't lose heart. खुश हो जाओ। Cheer up. Cheer up. हिलो मत। Don't move. Don't move. एक जगह टिक कर खड़े हो जाओ। Stand still in one place. Stand still in one place. या फिर आप सिर्फ इतना भी बोलोगे कि स्टैंड स्टिल, ये भी चलेगा। नेक्स्ट वाला है, तमीज से पेश आओ। Behave yourself. Behave yourself. तमीज से बात करो। Talk with manners. Talk with manners. या फिर बोल सकते हो talk in a manner. Talk in a manner. क्या तुम एक जगह नहीं बैठ सकते? Can't you sit in one place? Can't you sit in one place? हमेशा हमेशा के लिए। Forever and ever. Forever and ever. एक तरफ हट जाओ। Move aside. Move aside. थोड़ा हटो। Move a bit. Move a bit.
समझा करो। Please understand. Please understand. मुझे इंतज़ार रहेगा। I will be waiting. I will be waiting. चलो मान लेते हैं। Let's assume. Let's assume. पागल मत बनो। Don't be silly. Don't be silly. अपने तरीके से करो। Do it your way. Do it your way. उसे विदा करो। See him off. See him off. See off करने का मतलब होता है विदा करना। हो गया। It's done. It's done. खत्म हो गया। It's over. It's over. थोड़ी दया करो। Show some pity. Show some pity. मेरा पेट भर गया। I am full. I am full. मैंने पेट भर कर खाया। I ate my fill. I ate my fill. मेरी आंखें कमज़ोर हैं। I am weak of sight. I am weak of sight. ये तो आपका बड़प्पन है। This is your greatness. This is your greatness. या फिर आप ऐसे भी बोल सकते हो, This is so noble of you. This is so noble of you. किसी के पिछलग्गू मत बनो। Don't be anyone's henchman. Don't be anyone's henchman. Henchman का मतलब होता है पिछलग्गू, बस आंख बंद करके किसी को फॉलो करने वाला। सुधर जाओ। Mend your ways. Mend your ways. बड़ा अजीब है। It's very weird. It's very weird. छुट्टे रख लो। Keep the change. Keep the change. थोड़ा सो लो। Get some sleep. Get some sleep. मन में याद करो। Learn it in mind. Learn it in mind. ये मुफ्त का है। It's free of charge. It's free of charge. भरोसा रखो। Have faith. Have faith. कोई बात? Any problem? Any problem? ये मेरे बस की बात नहीं है। It's not my cup of tea. It's not my cup of tea. ये मेरी समझ के बाहर है। It's beyond my understanding. It's beyond my understanding. अंधेरे में तीर मत चलाओ। Don't give shot in the dark. Don't give shot in the dark. या फिर ऐसे भी बोला जा सकता है, Don't shoot in the dark. Don't shoot in the dark. मैं ज़्यादा देर सो गया। I overslept. I overslept.
मेरी तरफ से माफ़ी मांग लेना। Convey my apologies. Convey my apologies. कहने की ज़रूरत नहीं। No need to say. No need to say या फिर बोल सकते हो needless to say. Needless to say. सब ठीक ठाक। Is everything all right? Is everything all right? ये बस ठीक ठाक है। It's just so so. It's just so so. मैं घी लगी रोटी नहीं खाती, या फिर कुछ लोग इसे ऐसे भी बोलते हैं, मैं चुपड़ी हुई रोटी नहीं खाती। I don't eat buttered chapati. I don't eat buttered chapati. Chapati यानी कि रोटी और बटर्ड चपाती का मतलब है घी लगी रोटी, चुपड़ी हुई रोटी। मन लगाकर काम करो। Work wholeheartedly. Work wholeheartedly. Wholeheartedly यानी कि पूरे मन से, मन लगाकर। अब मान भी जाओ। Now give in. Now give in. जिद मत करो। Don't insist. Don't insist. हमने ये घर किराए पर लिया है। We have rented this house. We have rented this house. कबाब में हड्डी मत बनो। Don't play gooseberry. Don't play gooseberry. Play gooseberry का मतलब होता है कबाब में हड्डी बनना। पूछ कर बताओ। Ask and let me know. Ask and let me know. सामान बांध लो। Pack the luggage. Pack the luggage. सामान खोल लो। Unpack the luggage. Unpack the luggage. Pack मतलब सामान बांधना और अनपैक मतलब सामान खोलना। आलती पालथी मार कर बैठ जाओ। Sit cross legged. Sit cross legged. Last वाला है कोई मतलब ही नहीं है। नो वे। नो वे। अब एक सेंटेंस आप ट्रांसलेट कीजिए, हिम्मत मत हारो। इसको इंग्लिश में कैसे बोलेंगे? कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
वेल डन गाइस, बहुत अच्छी प्रैक्टिस की आपने। अब आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे अपना ओपिनियन कमेंट में ज़रूर दीजिएगा। और अगर कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जिन पर आप चाहते हो कि मैं वीडियो बनाऊं तो वो भी आप मुझे कमेंट में सजेस्ट कर सकते हैं। और आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए अब हम मिलते हैं नेक्स्ट लेसन में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।